अगर आप भी लंबे और घने बालों की चाहत रखती हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही फादे मन होने वाली है तो हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल निचुरल है सलूसन में एक बेहर दी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ प्रदूशर और अनहिल्दी लाइप इस्टाइल के चलते बालों की कॉल्टी खराब हो जाती है और कई बार बालों की ग्रोध भी रुख जाती है तो आई जानते हैं कुछ महतोपूर टिप्स पहला टिप्स यह है कि महदी महदी के प्रयोग से भी आप कंडिसर बना सकते हैं दही को महदी में मिला करके इस्तिमाल करने से बाल मुलायम होते हैं महदी लगाने से एक से डिर घंटे बाद अपने बाल को धोले और फिर तेल से मालिस करे बालो की मालिस के कुछ घंटे बाद ताजे पाने से अपने बाल को धोले इस उपाय को अपनाने से आपके बाल कुछी दिनों में काले घंए लंबे हो जाएंगे दूसरा टिप्स यह है कि सोयबिन सोयबीन खाने से हमारे बाल लंबे और घने होते हैं क्योंकि इसमें विटामिन E जैसे पोसकता तो पाय जाते हैं जो हमारे बालों के लिए बहुती फारिमन हो सकते हैं सोयबीन से बाल मोटे और साइनिंग होते हैं स्वयबीन को सबजी बना के या पूलाव में डाल करके आप खा सकते हैं आप स्वयबीन को तेल में तल कर भी इसे खा सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे आप उसी तरह इसको खा सकते हैं क्यूंकि इसका सेवन करने से आपके बाल बहुत तेजी से घने वार लंबे होंगे। तीसरा टिप्स यह है कि नारियल, नारियल के तेल से अपने बालों की अच्छी से मालिस करें। क्यूंकि नारियल में बिटामिन्स और फैट मिनरल पाया जाते हैं। जो बालों को जणने से रोकती हैं, नारियल के तेल में ये सभी गुड़ होते हैं, जो बालों के सीरों से ले करके जड़ों तक बहुत ही मजबूती प्रदाम करते हैं। इसके लिए आप नारियल को पीस कर दूद निकाल लें, और इसमें थोड़ा सा पाने मिला लें। जहाँ पर बाल पतले हो रहे हैं या गंजे पन हो रहे हैं, वहाँ पर इस दूद्स को लगाएं। और रात भर ऐसे ही रहने दे। इसका प्रयोग करने से आपके बाल की ग्रोथ अच्छी खासी हो जाएगी। चौथा टिप्स यह है कि नारियल का तेल और निम्बू। नारियल के तेल में निम्बू का रसमिला करके नहाने से 30 मिनट पहले ही सलफेट फ्री सैंपू से धोले। इससे आपके बालों की लंबाई में फर्क दिखेगा। वैबाल मुलायम होंगे। पाचवर टिप्स यह है कि गाजर खाना सभी को अच्छा लगता है। इसका उप्योग सलात के रूप में हर कोई कर सकता है। लेकिन क्या आपको इसके गुड़ के बारे में पता है। गाजर खाने से बालों की लंबाई बहुत तेजी से बढ़ती है। और बाल जहने की समस से भी छुड़कारा मिल जाता है। तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद।